Hello guys, welcome back to my YouTube channel. हम पढ़ रहे हैं आपका सब्जेक्ट pharmacology, जिसके अंदर हम पढ़ रहे हैं आपकी drug affecting the cardiovascular function. ठीक है, हम पढ़ रहे हैं आपकी Anti-Anginal drugs के बारे में, जिसमें हमने कल नाइट्रेट्स के बारे में पढ़ लिया था। आज हम शुरू करेंगे आपकी बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर्स के साथ। ठीक है, बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर में आपकी ये जो ड्रग आती हैं वो है आपकी प्रोप्रेनोल, मीटोप्रोलोल, एटिनोलोल। ठीक है, ये ड्रग आती हैं आपकी, हमने ये एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स के अंदर भी पढ़ी थी। इनका जो एक्शन रहेगा वो स्लो रहता है। ठीक है, स्लो ऑनसेट ऑफ एक्शन, धीरे धीरे काम करना शुरू करती हैं, लेकिन लॉन्ग लास्टिंग करेंगे आपकी। ठीक है, ये आप यहाँ पे एंटी एंजाइना के अंदर कैसे यूज़ करेंगे, एंजाइनल प्रोफिलैक्सिस प्रिवेंटिव तौर पे आप इन दवाइयों का यहाँ पे यूज़ करोगे। ठीक है, they increase the exercise tolerance and reduce the frequency of anginal episode. अगर आप इनको प्रिवेंटिव तौर पे दे रहे हो तो पेशेंट एक्सरसाइज कर सकता है इनको लेके, ठीक है, ज़्यादा देर तक भी कर सकता है और रिड्यूस हो जाएंगे आपके एंजाइनल अटैक जो हैं वो आपके कम आना शुरू हो जाएंगे पेशेंट को। They should not be withdrawn abruptly because this may precipitate the dangerous arrhythmia और एम आई। ये दवा अगर आप शुरू कर रहे हो एंजाइना वाले पेशेंट के तो उसको आपने एडवाइस करना है कि इनको अचानक से नहीं बंद करना है। ठीक है, क्योंकि अगर आप इनको लंबे टाइम से ले रहे हो और फिर आप इनको एकदम छोड़ दोगे बीच में लेना, तो इनकी वजह से आपके डेंजरस साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, जिसके अंदर आता है डेंजरस अरिथमिया। अरिथमिया का मतलब है आपका हार्ट की जो रिदम है वो एबनॉर्मल हो जाना। ठीक है, जिसके अंदर आपका टैकीकार्डिया और ब्रेडिकार्डिया दो चीज़ें आती हैं। ठीक है, हार्ट रेट या तो आपकी बढ़ जाएगी या स्लो हो जाएगी, या फिर आपको मायोकार्डियल इन्फेक्शन भी देखने को मिल सकता है अगर आप इनको एकदम से अचानक से छोड़ दोगे तो। ठीक है, यहाँ पे आपको इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन दिखाया गया है। प्रोप्रेनोल, मीटोप्रोलोल और एटिनोलोल ये क्या करती हैं, आपकी ब्लॉक करती हैं बीटा वन रिसेप्टर्स को जो आपके हार्ट पे प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपकी हार्ट रेट डिक्रीज हो जाएगी, फोर्स ऑफ मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्शन कम हो जाएगा, जो आपका कार्डियक लोड है, कार्डियक पे काम करने का जो भार है वो आपका कम हो जाएगा, यानी आपकी ओ टू की जो नीड है उसको आपकी ये क्या कर रही है, कम कर रही है। ओ टू की नीड आपकी कम हो जाएगी तो एंजाइना का जो पेन है वो आपका क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन थी हमारे पास वो थी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स की। ठीक है, इनको शॉर्ट फॉर्म में आप सी सी बी एस लिख सकते हो। इसके अंदर आपकी दो तरीके की ड्रग आती हैं, एक तो हमने पढ़ी थी वीरामपमिल और हमने पढ़ी थी निफिडिपिन, एम्लोडिपिन, नीमोडिपिन और निकार्डिपिन। ठीक है, ये आती हैं आपकी। ठीक है, जो निफिडिपिन, एम्लोडिपिन जिनके पीछे डीन डीन लग रहा है, उनकी जो मेन क्लासिफिकेशन है उसका नाम है डाई हाइड्रोपायरिडीन्स। ठीक है, जिनको शॉर्ट में डी एच पी एस यहाँ पे कहा गया है। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन रहेगा मोस्टली वो आपका दो जगह पे रहता है, ये आपकी हार्ट पे और वेस्कुलर स्मूथ मसल्स पे, दो जगह ही काम करती हैं आपकी ये। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या काम करती हैं, जो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर हैं वो आपकी ब्लॉक कर देती हैं वोल्टेज सेंसिटिव कैल्शियम चैनल्स को। ठीक है, जैसे ही कैल्शियम चैनल आपके बंद हो जाएंगे उसकी वजह से क्या होगा, डिक्रीज the cardiac work. ठीक है, हार्ट पे तो क्या काम करेंगी ये, हार्ट का जो वर्कलोड है उसको रिड्यूस कर देंगी और जो वस्कुलर मसल है उनको क्या कर देंगी, रिलैक्स कर देंगी। ठीक है, मसल को क्या कर देंगी आपकी, रिलैक्स कर देंगी। इसके अंदर हमने जो ड्रग पढ़ी थी वो एक थी वीरापमिल। वीरापमिल जो है इसका जो एक्शन रहेगा वो हार्ट पे ज़्यादा रहता है, ठीक है। प्रीडोमिनेंट एक्शन होता है इनका, हार्ट पे ज़्यादा काम करती हैं ये एज कंपेरिजन टू आपकी मसल के, ठीक है। स्मूथ मसल पे कम और ज़्यादा काम इस किस पे करती हैं आपका, हार्ट पे करती हैं। क्या काम करती हैं आपकी ये हार्ट पे, देखिए decrease the force of contraction, heart जिस फोर्स से कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उसको क्या कर देंगी, कम कर देंगी। और इसी चीज़ को आपका बोला जाता है नेगेटिव आइनोट्रोपिक इफेक्ट, ठीक है। आइनोट्रोपिक इफेक्ट क्या है, नेगेटिव है। और दूसरा काम ये क्या करती है, इनका एक्शन क्या रहता है वेरापामिल का, डिक्रीज द हार्ट रेट, ठीक है। हार्ट रेट को क्या कर देंगी, कम कर देंगी। इसको आप क्या बोलोगे, नेगेटिव क्रोनोट्रोपिक इफेक्ट इसको आप बोलोगे। और क्या करती हैं ये, डिप्रेस कर देंगी आपकी एसए नोड को। एसए नोड आपको पता है आपका कंडक्शन सिस्टम के अंदर ये चीज़ आती है आपकी, ठीक है। एसए नोड ही आगे क्या करता है आपका, वो आपकी हार्ट रेट को रेगुलेट करता है, ठीक है। और स्लो कर देंगी एवी कंडक्शन को, एवी नोड एसए नोड के बाद आता है आपका हार्ट पे, और उसका भी कंडक्शन आपका क्या कर देंगी, ये स्लो डाउन कर देंगी। तो ये तीन मेन फंक्शन है। तभी लिखा है कि इनका जो मोस्ट एक्शन रहता है वो हार्ट पे रहता है as comparison to smooth muscle. यही यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है verapamil is a less potent, potent का मतलब आपका स्ट्रॉन्ग होता है, कोरोनरी एंड पेरिफेरल वेजोडाइलेटर, यानी ये वेजोडाइलेटर की तरह थोड़ा कम काम करती हैं, ठीक है, एज कंपेरिजन टू आपकी ये जो निफिडिपिन, एम्लोडिपिन और निमोडिपिन है, ठीक है। ये आपकी मोस्ट कॉमनली कहाँ पे काम करती हैं, वस्कुलर स्मूथ मसल पे, और ये आपकी कहाँ काम करती हैं, हार्ट पे, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे दूसरे कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के बारे में, जिसके अंदर यहाँ दे रखा आपका डाईहाइड्रोपायरिडीन्स, ठीक है। ये आपकी क्या करती हैं, these are potent arterial dilator and reduce the peripheral vascular resistance, ठीक है। ये आपकी आर्टरीज को डायलेट करने का काम करती हैं। इसके अंदर सबसे फर्स्ट ड्रग हम पढ़ते हैं निफिडिपिन के बारे में। निफिडिन आपकी क्या है, एक प्रोटोटाइप ड्रग है। आपको पता है प्रोटोटाइप ड्रग का मतलब क्या है या प्रो ड्रग का मतलब क्या है। ये इनएक्टिव फॉर्म में होती है। इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन रहेगा वो वस्कुलर स्मूथ मसल पे रहेगा। क्या काम करेंगी, रिलैक्स कर देंगे उनको, ठीक है। वो रिलैक्स हो जाएंगी तो हार्ट का जो लोड है वो आपका वो कम हो जाएगा। उसके बाद इसके जो साइड इफेक्ट रहते हैं आपके कॉमनली, वो दो चीज़ें आपको देखने को मिलती है निफिडिपिन लेने के बाद। एक तो आपको रिफ्लेक्स टैकीकार्डिया की दिक्कत और दूसरी पेल्पिटेशन की दिक्कत, ठीक है। ये दो चीज़ें इसकी थोड़ी हैं जो देखने को मिल सकती हैं आपको। इनको आप मिनिमाइज़ कर सकते हो इन प्रॉब्लम को अगर आप निफिडिपिन के साथ बीटा ब्लॉकर्स को दे रहे हो तो, ठीक है। तो जो बीटा ब्लॉकर रहेंगी वो इन इफेक्ट को नहीं आने देंगी, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें ठीक हो सकती हैं अगर आप इनके साथ ऐड कर दो बीटा ब्लॉकर को। नेक्स्ट आपकी जो ड्रग है दैट इज़ एम्लोडिपिन, ठीक है। एम्लोडिपिन आपकी मोर पोटेंट यानी मोर स्ट्रॉन्ग ड्रग है, लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन इसका रहेगा निफिडिपिन से भी, ठीक है। निफिडिपिन से भी ज़्यादा जिसका एक्शन है वो कौन है, आपकी एम्लोडिपिन है। इसके, इसको लेने के बाद आपको ना पेल्पिटेशन देखने को मिलेगा ना रिफ्लेक्स टैकीकार्डिया, रेयर होते हैं, ठीक है। रेयरली किसी पेशेंट के अंदर आपको ये दवा लेने के बाद देखने को मिलेंगे, नहीं तो नहीं देखने को मिलेंगे। और आपका जो यूज़ रहेगा एम्लोडिपिन का वो एंजाइना और हाइपरटेंशन, इन दो जगह आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे एम्लोडिपिन के वो हैं आपके हेडेक और एंकल एडिमा, ठीक है। आपका जो पैर है वहाँ पे आपको एडिमा देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो ड्रग है दैट इज़ नीमोडिपिन। ये आपकी वेजोडाइलेटर ही है, लेकिन ये सेलेक्टिवली डायलेट करती है, ये सिर्फ आपकी सेरिब्रल ब्लड वेसल्स को ही डायलेट करती है, ठीक है। आपके ब्रेन में जो ब्लड वेसल हैं उनको डायलेट करने का काम ये करती है। इसका जो यूज़ रहेगा मोस्टली वो रहेगा सब अरकनॉइड हेमरेज वाले पेशेंट के अंदर, ठीक है। वहाँ पे ये प्रिवेंट करती है न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट को, ठीक है। किसी और तरीके का कोई न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट ना देखने को मिले वहाँ पे आप इनको यूज़ कर सकते हो। सब अरकनॉइड हेमरेज यानी जब आपके सब अरकनॉइड स्पेस के अंदर कोई इंटरनल इंजरी की वजह से आपका ब्लड, ब्लड फ्लो हो जाए, ठीक है, उसको रोकने के लिए या अदर न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट रोकने के लिए आपकी निमो, निमोडिपिन दी जाती है। इसको लेने के बाद जो साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे वो आपके रहेंगे हेडेक, डिजीनेस और डायरिया, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर जो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के अंदर ड्रग आती है that is डिल्टिजैम, ठीक है। डिल्टिजैम जो है ये आपकी पेरिफेरल और कोरोनरी आर्टरी दोनों को आपकी क्या करती है, डायलेट करने का काम करेगी, लेकिन इसकी जो डायलेट करने की प्रॉपर्टी है वो कम है एज कंपैरिजन टू ये निफिडिपिन, एम्लोडिपिन और निमोडिपिन, ठीक है। इनके मुकाबले ये कम डायलेट करती है, ठीक है। इट हैज़ नेगेटिव आइनोट्रोपिक, यानी अगर इसका डायलेटिंग प्रॉपर्टी कम है तो ये हार्ट पे इफेक्ट करेगी। तो नेगेटिव आइनोट्रोपिक और कोरोनोट्रोपिक इफेक्ट का मतलब क्या है आपका, ये क्या करेगी, decrease the force of contraction, ठीक है। हार्ट को फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, जिस फोर्स से वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उसको डिक्रीज करने का काम और हार्ट रेट को डिक्रीज करने का काम, ये दो इफेक्ट आपकी डिल्टिजम शो करती है, ठीक है। मोस्ट कॉमनली इसको दिया जाता है आपका एंजाइना के ट्रीटमेंट में और हाइपरटेंशन के ट्रीटमेंट में। नेक्स्ट हम ये हमने पढ़ी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर जो आपकी ड्रग है उनके बारे में पढ़ा, एक एक ड्रग के बारे में हमने यहाँ पे पढ़ लिया है। नेक्स्ट पढ़ेंगे फार्माकोकाइनेटिक के बारे में। फार्माकोकाइनेटिक में देखिए जितनी भी आपकी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर हैं वो आपकी एब्जॉर्ब हो जाती हैं जीआईटी के थ्रू, ठीक है। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर आपकी जीआईटी के थ्रू एब्जॉर्ब होंगे तो आपको पता है उनको फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म से जाना पड़ेगा, और ये जो ड्रग है वो हाईली प्लाज्मा प्रोटीन बाउंड होती हैं, ठीक है, मेटाबोलाइज होती हैं आपके लीवर में, एक्सक्रीट हो जाती हैं यूरिन के अंदर। यूजेज आप इनको दे सकते हो एंजाइना पेक्टोरिस के अंदर, अभी हम पढ़ के ही आए हैं हर जगह की एंजाइना पेक्टोरिस के अंदर इसको देते हैं। नेक्स्ट आप हाइपरटेंशन के अंदर इसको दे सकते हो, माइग्रेन की कंडीशन में आप वीरापमिल का यूज़ कर सकते हो, ठीक है, प्रोफिलैक्सिस तौर पे, प्रिवेंशन के तौर पे ही सिर्फ आप इसका यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट जो है एक आपका यूज़ है वो है सुप्रा वेंट्रिकुलर अरिदमिया, ठीक है। अरिदमिया होता है आपका एबनॉर्मल हार्ट रेट हो जाना, ठीक है, या तो टैकीकार्डिया हो जाना या ब्रेडिकार्डिया हो जाना। अब सुप्रावेंट्रिकुलर क्या मतलब है, वेंट्रिकल के ऊपर वाला पोर्शन। देखिए हार्ट होता है, इसके चार चैम्बर होते हैं, नीचे दोनों वेंट्रिकल, ऊपर दोनों एट्रियम, ठीक है। सुप्रावेंट्रिकुलर यानी वेंट्रिकल के ऊपर क्या चीज़ होती है आपकी एट्रियम, ठीक है। वहां से आपकी क्या हो जाए, एबनॉर्मल फास्ट हार्ट बीट शुरू हो जाए, ठीक है, तो उस केस में आप क्या दे सकते हो, इन दवाइयों का कैल्शियम चैनल ब्लॉकर का आप क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कुछ कॉम्बिनेशन थेरेपी यहाँ पे आपको बताई गई है।
जैसे आपकी नाइट्रेट के साथ आप कौन सी दे सकते हो, बीटा ब्लॉकर दे सकते हो, ठीक है। नाइट्रेट्स के साथ अगर आप बीटा ब्लॉकर प्रोप्रेनोल को दे रहे हो तो जो एंटी एंजाइनल इफेक्ट है वो बढ़ जाएगा और जो एडवर्स इफेक्ट आएंगे वो थोड़े कम देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। और अगर आप निफिडिपिन के साथ बीटा ब्लॉकर्स को दे रहे हो तो जो बीटा ब्लॉकर हैं वो टैकीकार्डिया, जो निफिडिपिन को लेने के बाद एक साइड इफेक्ट आ रहा था टैकीकार्डिया, उसको क्या कर देंगे, ये खत्म कर देंगे। तो निफिडिपिन को आप बीटा ब्लॉकर्स के साथ देंगे तो आपको बेटर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और साइड इफेक्ट कम देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन थेरेपी के अंदर है आपका बीटा ब्लॉकर और विरापामिल, ठीक है, या फिर डिल्डिसेम, डिल्टिजेम। अगर आप बीटा ब्लॉकर के साथ के साथ अगर आप वेरापामिल दे रहे हो, बीटा ब्लॉकर के साथ अगर वेरापामिल दे रहे हो, तो ये जो कॉम्बिनेशन है आपका ये क्या करेगा, cause the additive depressant effect on SA node और एवी नोड। एसए और एवी नोड को डिप्रेस करने का काम ज़्यादा करेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन हमारी रहती है वो है पोटेशियम चैनल ओपनर्स, ठीक है। पोटेशियम चैनल ओपनर में हमने जो ड्रग देखी थी वो थी आपकी निकोरेंडिल, ठीक है। ये आपने ओरली देनी है, इसका जो एक्शन रहेगा वो लंबे टाइम तक रहेगा और इसकी ये डजेंट कोज टॉलरेंस, इसको लेने के बाद आपको ये हैबिट नहीं होगी ज़्यादातर, ठीक है, आदत नहीं पड़ेगी इस दवाई की। साइड इफेक्ट जो आपको देखने को मिलेंगे इसमें वो रहेंगे आपके headache, hypotension, flushing, nausea, vomiting, ठीक है, पेल्पिटेशन। ये साइड इफेक्ट आपको पोटेशियम चैनल ओपनर्स को लेने के बाद देखने को मिल सकते हैं। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो रहेगा उनका ये रहेगा, देखिए निकोरेंडिल है जो आपकी वो क्या करेगी, कैल्शियम चैनल को ओपन कर देगी। जैसे ही कैल्शियम चैनल आपके ओपन हो जाएंगे, आर्टरीज और वेन्स हैं आपकी वो डायलेट हो जाएंगी। आर्टरीज के डायलेट होने से आपका आफ्टर लोड कम हो जाएगा हार्ट के ऊपर, और वेनो डायलेशन होने के बाद आपका क्या हो जाएगा, जो प्री लोड है वो कम हो जाएगा। तो ये था आपका mechanism of action potassium channel openers का, इनको आप यूज़ कर सकते हो एंजाइना के अंदर। नेक्स्ट आपको कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट बताए हैं जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, यहाँ पे वही ये कुछ बातें आपकी देखिए। इसके अंदर है आपका, अगर आपका एक्यूट अटैक है एंजाइना का तो नाइट्रोग्लिसरीन को आप सबलिंगुअली दीजिए, इनिशियल डोज आपकी 0.5 एम जी रखिए, पेन आपका 2 से 3 मिनट में ठीक हो जाएगा। अगर पेन ठीक हो जाता है तो आप टैबलेट को थूक दीजिए। अगर पेन फिर भी ठीक नहीं हो रहा है आपका तो आप क्या करोगे, 5 मिनट बाद दोबारा दवा दोगे, और 3 टैबलेट आपने 15 मिनट से ज़्यादा टाइम के अंदर अंदर नहीं देनी है, ठीक है। 15 मिनट के अंदर यानी आपने 3 टैबलेट से ज़्यादा नहीं देनी है। उसके बाद है आपका इंस्ट्रक्ट करना अपने पेशेंट को about the use of transdermal patch, ठीक है, of nitroglycerin. It should be applied once a day. Transdermal जो पैच है आपने दिन में एक बार ही लगाना है और उसको हटाना भी है, ठीक है। काम इसका 24 घंटे तक रहेगा वैसे, लेकिन आपने दिन में 8 घंटे कम से कम इसको रिमूव करके भी रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी anti anginal drug with classification आपकी कंप्लीट होती है। अगले लेक्चर के अंदर हम कुछ और क्लासिफिकेशन शुरू करेंगे। थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आई होप आपको ये समझ आई है सारी के सारी ड्रग। Thank you.